नमस्कार दोस्तों मैं हूँ राजीव देव और मैं आज आपको बताऊंगा वह सर्प्राइज जो मेरे पिछली वीडियो में थी वह सर्प्राइज की ड्रोइंग में आपको बना के बताऊंगा तो इस वीडियो को लाश्ट तक देखें वो इसकी बिल्कुल भी ना करें और आपको समझ में कुछ भी नियाएगा ठीक है फ्रेंस तो वीडियो को अंतिम तक देखें और वह सर्प्राइज जो मेरे आपको बताया था वह आप देखिए तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे हिंदी टेक्निक को हब को और इस बेल आइकन को दबाना ना भूले ताकि जो भी यहीं एको बना करदेता हूं जिन बाईयों को आई नहीं बनाने कोे दिकन नहीं हुँ आका साथ तो को टेंसन लेने के बात है नहीं तो मैं आपको बतादेता हूं कैसे बनेगी तो उसमें मैंने आपको दे रखा था दो सरकिल इनकी रेडियस थी 30 30 तो आप क्या करोगे के मैंने दोबारे कमेंट सोर्ट ट्रिक बताता हूं सी एंटर एंड दें 30 कि सी एंटर पॉइंट दें 30 इंटर इस तरह से 30 के सर्क्रें होगे अब मुझे सेंब इसके सेंटर पॉइंट से दिस्टेंस पर एक दूसर के लिएंट तो आप करोगो यहां कोपी का है यह कोपी को खिल्क करोगा सिसिक्रावं किया दें राइट क्लिक ठीक करें यह इत्रान कि नर्ट कर दिए और यहां आप लिखोगे 100 क्योंकि 100 उसकी डाइमेंशन है तो 100 आपको प्रेस्ट करना होगा ओक्य करना है यह आपके 100 डिस्टेंस पे आगी है ठीक है अब उसके बाद क्या करना है उसके बाद उपर की तरफ आपका था सरक्ल वह सरक्ल किते हैं तो उसको बनाने के बहुत आस तरीका है मैं आपको बता रहा हूं आपको क्या करना होगा आपको सिंपली प्रेस्ट करना होगा सी सी इंटर फिर आपको करना होगा टी टी आर इंटर फिर आपको क्या करना होगा दोनों जो आपके सरक्ल है इन दोनों को टच करना होगा यह करसर है आपका फर्स्ट पर कर दिया उसके बाद आपको डालनी है रेडियस रेडियस कित्ते थी आपके थी 60 तो 60 इंटर इस तरह से आपके पास यह रेडियस आगे ट्रिम करने का मैंने पहले बताया था टी और डबल एंटर यह आपका ट्रिम हो जाएगा ठीक है फ्रेंट्स सेम देन अगें यही डेडियस आपको नीचे भी बनानी है तो वहीं सेम प्रोसेस जो मैंना भी आपको बताया था सी एंटर उसके बाद टी टी आर एंटर फर्स्ट सर्किल पर क्लिक देन सेकंड साके पर क्लिक ठीक है उसके बाद रेडियस कित्ती थी सिक्स्टी तो सिक्स जीरो एंटर इस तरह से यह बन गई और आप इसको कर दोगे ट्रिम हुग How to यहां से ठीक लेलो क्यार डबल एंट्र और प्रेस कर दीजिए कि इस तरह से मैंने प्रेस कर दियो श्कूर्ण और शी देख लीजिए सही बनी है या नहीं तो मैं यहां से फर्स्ट पॉइंट दैन सेकेंड पॉइंट आपका यह अंड्रेड जैसे कि मैंने पिछली यूडियों बताई दिया देन अगें देन अगें रेडियेश फर्स्ट थर्टी स्पेस बार रिपीट देन सेक्स्टी देन थर्टी देन सेक्स्टी ठीके फ्रेंस तो इस तरह से जो आप मैंने आपको सर्प्राइज दिया था वह सर्प्राइज की ड्रोइंग बन चुकी है मैं फिर से रिपीट कर देता हूं दूसरी ड्रोइंग बना के ताकि आपको कौन से अच्छी तरह समझ में आ सके तो मैं दूसरी वीडियों एक और बना कर दिखा देता हूं कि इसको साइड में टा देते हैं सरकील ले रहते हैं थोड़ा जल्दी फास्ट करते हैं सी इंटर या प्रेस कर दीजिए इस बार में 50 का लिए रहा हूं 50 एंटर यह सरकील डिस्टेंस इस बार में लग ले रहा हूं यह सेट किजिए देन राइट क्लीक सेंट्र पॉंट सेट किजिए इसका देन जितनी डिस्टेंस पर आप गोड़ाना है जैसे मैंने आप यह अंड्रेट पर डाला था अब मैं 50 पर कर रहा हूं यह 50 एंटर इस तरह से हो गया बहुत फिट्टी में बहुत पास पर आ गया तो आप क्या करोगे बेक ले लोगा है कंट्रोल जेड से बेक उस जलंग हो भी जाती है तो गलति उसको दाने के लिए कंट्रोल जेड प्रेस करोगे यह कर दिया उसके बाद दूबार है copy then select right click center point then 200 ले लेते हैं इस तरह से 200 अब इन दोनों के बीच में radius लगाने इस बार radius में बड़ी लूँगा तो वही सेम प्रोसेस c enter ठीक है उसके बाद क्या करना आपको टी टी आ इंटर फर्स्ट पॉइंट डैन सेकंड पॉइंट जरूर नहीं इसके बीच में आप कहीं भी लगा सकते हो इधर इधर कहीं भी ठीक है इसे मैंने इस पर क्लिक कर दिया उसके बाद रेडियस रेडियस इस बार मैं 200 ले रहा हूं इस तरह 200 पर यह पूरा कवर हो जाएगी ठीक है फ्रेंट्स यह मैंने बड़ी वाली बताईए आपको तक्या आपको समझ बाज है 200 वाले हुई आप दें आगे दूसरी यह सेम प्रोसेस अगा आपको नीचे करना है इसको ट् यह ने बताई दिया था सी एंटर टी टी आर एंटर फर्स्ट पॉइंट देन सेकेंड पॉइंट देन उसके बाद जितनी आपके डेडियस थी 200 एंटर इस तरह से आपके पास इंटरफेस हो गया वसको कर दीजिए ट्रिम टी आर डवल एंटर यहां से इसको मैंने कर दें इस तरह से आपके पास यह इंटरफेस हो गया यह बनेगा ठीक है फ्रेंस आसा करता हूं आपको यह वीडियो समझ में आई होगी तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना बोले और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं आपके लिए और अच्छी से अच्छे कम लासा को